क्या चीन में काम कर रही विदेशी कंपनियों को भारत दे रहा है जमीन का ऑफ़र? क्या चीन में काम कर रही विदेशी कंपनियाँ भारत के चार राज्यों में अपना व्यवसाय शुरू करना चाहती हैं? और सबसे बड़ा सवाल, क्या खुद चीन की कंपनियाँ भी भारत में अपना बिजनेस शुरू करने की इच्छुक हैं? अगर आप जानना चाहते हैं इन सभी सवालों के जवाब तो इस वीडियो को देखिए आखिर तक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी। तो सवाल यह है कि क्या सिर्फ चीन में बने माहौल की वजह से या फिर कोरोना को लेकर के चीन की हुई बदनामी की वजह से चीन में काम कर रही विदेशी कंपनियाँ भारत आना चाहती हैं, या फिर कुछ और वजह इसके पीछे है? दरअसल भारत में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पिछले कुछ सालों में काफी सुधरा है। अगर हम आंकड़ों पर गौर करें तो 2005 में भारत दुनिया में 116वें नंबर पर था। 2014 आते आते भारत की रैंकिंग गिरकर 142 हो गई। लेकिन 2014 के बाद से अब तक भारत की रैंकिंग में सुधार हुआ है और भारत इस वक्त दुनिया में तिरसठवें नंबर पर है। हालाँकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को लेकर भारत में अभी भी काफी कुछ किया जाना बाकी है। मसलन बिजनेस शुरू करने में आसानी होना, बिजनेस फेल हो जाने पर बिजनेस को समाप्त करने में आसानी होना, बिजनेस शुरू करने के बाद उसके लिए जरूरी कंस्ट्रक्शन की इजाजत वक्त पर मिलना और एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रेडिंग करने के लिए आसानी होना, इन सभी चीजों पर भारत को भी काम करने की जरूरत है। लेकिन इस वक्त दुनिया में जो माहौल बना है उसमें भारत की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की स्थिति को देखते हुए और चीन में जो कोरोना को लेकर स्थिति बनी है उसके बाद उसकी जो बदनामी हुई है उसको देखते हुए चीन में काम कर रही विदेशी कंपनियाँ भारत आने की इच्छुक हैं। कई मीडिया रिपोर्ट्स में यह कहा जा रहा है कि भारत की तरफ से इस तरह की कंपनीज को लैंड ऑफर की जा रही है और ये लैंड भी छोटी-मोटी नहीं, ये जमीन इतनी है कि जिसमें एक छोटा-मोटा देश बसाया जा सकता है। फिलहाल मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि भारत की तरफ से इन कंपनीज को लग्जमबर्ग देश की कुल जितनी जमीन है उससे करीब दोगुनी जमीन ऑफर की जा रही है। और ये जमीन जिन राज्यों में है उनमें गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश शामिल हैं। किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण चीजें होती हैं उसमें लैंड, लेबर और कैपिटल इंपॉर्टेंट होते हैं। लैंड को लेकर हम पिछले कुछ सालों में देख चुके हैं कि भारत में कई तरह के विवाद सामने आए।
ज़मीन क्योंकि राज्य से जुड़ा हुआ विषय है, इसलिए इसमें केंद्र सरकार अपने स्तर पर कोई फैसला नहीं ले सकती है। अगर किसी विदेशी कंपनी को यह जमीन देनी है तो केंद्र और राज्य दोनों को मिलकर काम करना होगा। अब चीन में काम कर रही इन विदेशी कंपनियों को आकर्षित करने के लिए भारत की तरफ से ऐसी कोशिशें की भी जा रही हैं और इनमें राज्यों को भी शामिल किया गया है। दूसरी तरफ राज्य अपनी तरफ से भी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ाने के लिए कई प्रयास कर रहे हैं। इसमें ऑनलाइन परमिशंस सबसे इंपॉर्टेंट है और कई राज्य ऑनलाइन ही बिजनेस की इजाज़त देने में ज़्यादा रुचि दिखा रहे हैं। तो कोरोना की वजह से अर्थव्यवस्था में आई मंदी की स्थिति को सुधारने के लिए निवेश बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ज़रूरी है कि नई कंपनीज आएं, बिजनेसेस शुरू हों। हालांकि इसमें यह ध्यान देने की ज़रूरत है कि जो भी कंपनीज भारत में आने के इच्छुक हैं वो सिर्फ अपनी अर्थव्यवस्था की, अपनी आर्थिक सेहत की ना सोचें, बल्कि भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने में भी उनका एक इम्पॉर्टेंट रोल हो। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह भी है कि कई चीनी कंपनियां भी भारत में निवेश की इच्छुक हैं और ये बहुत ही गंभीर विषय है। इस पर बहुत गंभीरता से सोचे जाने की ज़रूरत है, बहुत गंभीरता से आगे बढ़ने की ज़रूरत है।